राजस्थान में एक बार फिर से कांग्रेस में सियासी भूचाल आया है। आज करीब 32 कांग्रेसी नेताओं ने बीजेपी के प्रदेश कार्यालय पहुंच पार्टी की सदस्यता ग्रहण की। आज पूर्व सीएम ashok gehlot के करीबी रहे उनके पूर्व कैबिनेट मंत्री कांग्रेस नेता lal chand kataria समेत पार्टी के 32 नेताओं ने बीजेपी का दामन थामा। कांग्रेस के 32 नेताओं के बीजेपी में शामिल होने पर rajasthan bjp प्रदेशाध्यक्ष सीपी जोशी ने क्या कुछ कहा, वो सुनिए।
आज जिन लोगों ने राजस्थान सरकार में मंत्री रहे, माननीय lal chand kataria जी, rajendra yadav जी और मेवाड़ की धरती से आए जिन्होंने पूरी जनता सेना का विलय आज किया, ऐसे महाराजा रणधीर सिंह जी, माइंड साहिबा, रिछपाल सिंह जी, खिलाड़ी बेरवा जी, आलोक बेनीवाल जी, विजयपाल जी और रामपाल जी ने तो भीलवाड़ा का लोकसभा चुनाव भी लड़ा है। रिजू झुंझुनवाला ने अजमेर का चुनाव लड़ा है। हमारे सुरेश चौधरी जी, अनिल व्यास जी, रामनारायण जी और उनके साथ आए, मैं सबका नाम इसलिए नहीं ले रहा हूं, एक बार सबके लिए जोरदार ताली बजाकर इन सब का अभिनंदन करें। ये आज पार्टी की सदस्यता ग्रहण कर रहे हैं। मैं पार्टी परिवार का एक कार्यकर्ता होने के नाते मैं आपका सबका इस विशाल परिवार में आपका स्वागत और अभिनंदन करता हूं। इन्होंने डबल इंजन की सरकार में आदरणीय मोदी जी की गारंटी में, मोदी जी के नेतृत्व में विश्वास करते हुए कहा कि राजस्थान में इतने सालों से कांग्रेस की सरकार है, कोई ईआरसीपी नहीं ला पाया, कोई यमुना जल समझौता नहीं कर पाया। ये नरेंद्र मोदी जी और भजनलाल शर्मा जी हैं जिन्होंने किसानों की और राजस्थान की खुशहाली के लिए यह निर्णय किया। अभी मैं आ रहा था, कार्यालय में बैठा था, तब लोग कह रहे थे कि प्रभु श्री राम 14 वर्ष वनवास में रहने के बाद जब अयोध्या जी आए तब पूरा देश ने दिवाली मनाई, लेकिन अब 500 वर्षों पुराना संघर्ष मोदी जी के नेतृत्व में पूरा होते हुए देश देख रहा था और हिंदुस्तान नहीं दुनिया उस उत्सव को मना रही थी। उसमें भी कुछ लोग कहते हैं कि हम उनके निमंत्रण को ठुकराते हैं, ऐसी पार्टी को हम ठुकराते हैं।
राजस्थान की राजधानी जयपुर स्थित बीजेपी प्रदेश कार्यालय में सीएम भजनलाल शर्मा, बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी और केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव की मौजूदगी में कांग्रेस नेताओं का मेगा ज्वाइनिंग कार्यक्रम आयोजित हुआ। कार्यक्रम के बाद सीपी जोशी ने कांग्रेस पर भी हमला बोला और कहा कि कांग्रेस से सिर्फ जनता का नहीं बल्कि उनके नेताओं का विश्वास भी उठ गया है। सुनिए।
कांग्रेस के प्रति जनता का तो विश्वास उठ चुका है, लेकिन कांग्रेस के नेताओं का भी विश्वास उठ गया।
क्योंकि न तो नेतृत्व है, ना नीति है, ना नीयत है। और जब congress का जो रसातल में जाने का एक पीछे कारण है कि 60 वर्षों तक इस देश की जनता को सिर्फ और सिर्फ धोखा देने के अलावा कोई काम नहीं किया। इसलिए आप देख रहे हैं कि एक के बाद एक congress के नेताओं को इनके नेतृत्व पर विश्वास नहीं रहा, वो पार्टी छोड़कर।
लोकसभा चुनाव से पहले राजस्थान congress में आए इस सियासी भूचाल ने पार्टी के सामने बड़ा सियासी संकट खड़ा कर दिया है। अब देखना यह है कि आखिर congress अपने नेताओं के दल बदलने के इस सिलसिले को कैसे रोकती है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। खबरों से जुड़े ताजा अपडेट के लिए बने रहे oneIndia hindi के साथ।